आपके नाक के नीचे से कोई आपके साथ फ्रॉड कर रहा है और आपको इसकी कानों कान खबर ना लगे। अब आप भी सोच रहे होंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है, तो आपको बता दूं कि ऐसा हो सकता है और ये पॉसिबल भी है। आपके मोबाइल नंबर के अलावा आपके नाम पर रजिस्टर्ड मिलेंगे काफ़ी सारे ऐसे नंबर जिनसे होता है इस तरह का फर्जीवाड़ा। अब अगर आप नहीं चाहते हैं कि आप कानूनी पचड़े में पड़े, तो अब आपके नाम पर कितने मोबाइल नंबर चल रहे हैं, अब ये बंद कैसे होंगे, ये सारी जानकारी आपके लिए है। आपने एक से ज़्यादा पैन कार्ड और आधार कार्ड के फर्जीवाड़े के किस्से भी खूब सुने होंगे। हालांकि सरकार इस दिशा में सख्ती से काम कर रही है और सभी चीज़ों के लिए डिजिटल प्रोसेस भी ऐसे क्राइम को रोकने में काफ़ी अहम भूमिका निभा रही है। अब इतना सब होने के बाद भी मोबाइल नंबर से फर्जीवाड़े की समस्या जो है वो कम होती हुई नहीं दिख रही है। यहाँ एक बात समझिए, हम स्मार्टफोन से फर्जीवाड़े की बात नहीं कर रहे हैं, बल्कि आपके नाम पर रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर की बात कर रहे हैं। लोन लेकर सरकारी योजनाओं तक का लाभ लेने तक और क्राइम करने के लिए तो ऐसा होता ही है। अब ऐसे में आपका ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आपके नाम पर कितने मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है। अब आप कहेंगे कि हमें तो पता ही है, लेकिन ज़्यादातर लोगों को पता नहीं होता है। कई बार ऐसा भी देखने को मिलता है जब एक ही व्यक्ति के नाम पर दस दस मोबाइल नंबर दर्ज होते हैं और उसे पता नहीं चलता। इसके लिए सरकार भी गंभीर है और सरकार ने एक पोर्टल भी बनाया है जहां बस एक सिंगल क्लिक करके आप पता कर सकते हैं कि आपके नाम पर कितने मोबाइल नंबर दर्ज किए गए हैं। यहाँ ना कोई ऐप और ना कोई एजेंसी का झंझट है। इसके लिए आपको जाना है tefcop digital dot G O V dot in पर। आप अपना मोबाइल नंबर इंटर करिए, ओ टी पी डालते ही आपको पूरा ब्यौरा जो है वो दिख जाएगा। जी हाँ, आपके नाम पर कितने मोबाइल नंबर हैं ये सब आपके सामने आ जाएंगे। अब अगर सभी आपके ही नंबर है तो घबराने वाली कोई बात ही नहीं है, लेकिन हाँ, अगर लगे कि कोई नंबर आपका नहीं है तो यहीं से सारा प्रोसेस हो जाएगा। आपको यहाँ तीन ऑप्शन मिलेंगे। पहला, this is not my number, जिस पर क्लिक करते ही टेलीकॉम डिपार्टमेंट इस्तेमाल करने वाले व्यक्ति से इस संबंध में जानकारी लेगा। दूसरा ऑप्शन आपको दिखेगा not required, यानी कि टाटा बाय बाय, या यूं कहे कि बंद करने की प्रोसेस यहाँ से स्टार्ट हो जाएगी। इसके बाद तीसरा ऑप्शन आपको मिलेगा रिक्वायर्ड, मतलब कि नंबर आपसे जुड़ा हुआ है और आप अपने पास रखना चाहते हैं, तो ये ऑप्शन आपके लिए है। के वाई सी के बाद नंबर आपका। इनमें से किसी भी ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद बाकायदा आपको एक टिकट I D भी मिलेगा। इसके सहारे आप प्रोसेस को ट्रैक कर सकते हैं। अब कई लोगों के मन में यह सवाल होगा कि यह पोर्टल तो सिर्फ तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में काम करता है, तो आपको बता दें कि ऐसा सिर्फ अप्रैल तक था, अब यह सभी के लिए उपलब्ध है। अब जब ऑनलाइन फ्रॉड की बात चल ही रही है तो एक नंबर अपने फ़ोन में सेव कर लीजिए और ये नंबर है one five five two six zero. जी हाँ, एक बार और हम आपको बता देते हैं, one five five two six zero.
हम नहीं चाहते कि आपके साथ किसी भी तरह की धोखाधड़ी हो, लेकिन अगर आपके साथ किसी तरह की धोखाधड़ी हो जाती है तो आप इस नंबर पर जल्दी से कॉल कीजिए। आपकी शिकायत दर्ज करके उसको citizen financial cyber fraud reporting and management system के पास भेजा जाएगा, जहां से यह संबंधित बैंक, वॉलेट, मर्चेंट सभी एजेंसी को यह जानकारी जाएगी। अगर समय रहते शिकायत कराए जाते हैं तो पैसे मिलने के पूरे चांस हैं। अब ज़रा बात कर लेते हैं जुगाड़ की। जी हाँ, अक्सर हम अपनी समस्याओं को जुगाड़ू तरीके से अपनाकर ठीक करने की कोशिश करते हैं, तो यहाँ कुछ ऐसी ही चीज़ों पर चर्चा करेंगे। बात कर लेते हैं, यदि आपकी SIM लॉक हो जाती है तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसके लिए आप सीधे संबंधित कंपनी के अधिकृत सेंटर पर जाकर अपना ताला खुलवा सकते हैं और अगर नहीं भी खुल रहा है तो नई SIM मिलने में कोई समस्या नहीं होगी। अब ज़रा अगले जुगाड़ पर भी बात कर लेते हैं। अगर व्हाट्सएप चैट को एंड्रॉयड से आईफोन पर ट्रांसफ़र करना है तो क्या करें? तो इसके लिए आपको अपने एंड्रॉयड फ़ोन पर move to iOS app download करना पड़ेगा। हाँ, एक बात का ज़रूर ख्याल रखें कि आईफोन आपका नया होना चाहिए या तो फैक्ट्री रीसेट होना चाहिए। मूव टू आईओएस पर क्लिक करते ही आपको एक कोड जनरेट होगा। इसके बाद आप वहां दिए गए निर्देश को फॉलो कर आप चाहे तो इसकी वेबसाइट पर जाकर भी अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। आप वहां से इसकी मदद ले सकते हैं। आज के लिए मेरे साथ बस इतना ही। बने रहिए News World India के साथ।